गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम एक नई सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं UPSC CSAT सीरीज़ की। पहले इसके बारे में हल्का सा मैं बता दूं, मैं पूरा डिटेल Syllabus तो बता चुका हूं, एक बार और देख लेते हैं। UPSC दो पेपर कंडक्ट कराता है, एक तो प्री का होता है, एक होता है मेंस का, ठीक है। प्री Syllabus पूरा देख चुके हैं हम, एक बार ऐसी बेसिक आइडिया दे रहा हूँ ये Syllabus को स्टार्ट करने से पहले, प्री और मेंस का, ठीक है। अब देखो प्री का जो पेपर होता है ना इसका, वो दो फॉर्म में होता है, दो पेपर होते हैं इसके। एक होता है जीएस पेपर वन और एक होता है GS paper two. GS paper one और एक होता है जीएस पेपर टू, ठीक है। अब अगर मैं पहले पेपर की बात करूं, पहला पेपर मेरा जो होता है इसमें हंड्रेड इंटू टू होता है, हंड्रेड क्वेश्चंस होते हैं ईच ऑफ टू मार्क्स, ठीक है। तो ये पेपर कितने का हो गया, टू हंड्रेड मार्क्स का, ठीक हो गया। अब इसके Syllabus की बात करूं तो इसमें जनरल स्टडीज़ होती हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट हो गए इसमें, हिस्ट्री हो गया, ठीक है, हिस्ट्री आ गया अपना इसमें, और पॉलिटी आ गया, और करंट में क्या क्या चल रहा है, करंट अफेयर्स अपने जो जो चल रहे हैं, ठीक है, और इकोनॉमी क्या क्या है अपनी, इकोनॉमी से रिलेटेड क्वेश्चंस इसमें ये सब आते हैं, इकोनॉमी और एनवायरनमेंट से रिलेटेड हो गए, तो इसमें ये सब आता है। इसका फॉर्मेट क्या होता है, एमसीक्यू बेस्ड होता है। इस पेपर के बारे में तो देख लिया आपने। अब अपने देखते हैं जीएस पेपर टू के बारे में, जो कि हम इस सीरीज़ में कवर करने जा रहे हैं, ठीक है। क्या जीएस पेपर टू इस सीरीज़ में हम कवर करेंगे। इस पेपर का नाम क्या है, CSAT. CSAT की फुल फॉर्म क्या होती है, सिविल सर्विस एप्टीट्यूड टेस्ट, ठीक है, ये CSAT की फुल फॉर्म होती है। अब इसमें देख लो, इसमें क्या क्या टाइप से होता है। ये पेपर में एटी क्वेश्चंस होते हैं और हर क्वेश्चन का वेटेज होता है टू पॉइंट फाइव मार्क्स, ठीक है। तो टोटल ये कितने मार्क्स का हो गया, ये भी हो गया मेरा टू हंड्रेड मार्क्स का। इस पेपर का नेचर जो होता है वो भाई होता है क्वालिफाइंग। क्या होता है इस पेपर का नेचर, क्वालिफाइंग। क्वालिफाई करना होता है इस पेपर को बस। कितने मार्क्स ला के क्वालिफाई करना होता है हमें, इसमें तैंतीस परसेंट मार्क्स चाहिए होते हैं बस। तो आइए अब इसके Syllabus के बारे में जान लेते हैं, CSAT के Syllabus के बारे में कि इसका Syllabus क्या-क्या होता है। तो सबसे पहले तो इसमें अपना कॉम्प्रिहेंशंस होता है। क्या होते हैं, कॉम्प्रिहेंशंस होते हैं। कॉम्प्रिहेंशंस में क्या होता है, पैसेजेस आते हैं, उनको पढ़ के उनके आंसर्स देने होते हैं, ठीक है। कॉम्प्रिहेंशंस, तो ये भी देखेंगे हम इस सीरीज़ में, सारी चीज़ें देखने जाएंगे हम। कॉम्प्रिहेंशंस के बाद होता है बेसिक न्यूमरेसी, बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है भाई इसकी, मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस इसमें इसी से आते हैं, बेसिक न्यूमरेसी। बेसिक न्यूमरेसी की बात करूं तो अब बेसिक न्यूमरेसी में हमें बहुत चीज़ें पढ़नी है भाई। बेसिक न्यूमरेसी में हमें सबसे पहले पढ़ना है भाई नंबर सिस्टम के बारे में पढ़ना है पूरा, पूरी बढ़िया नॉलेज होगी नंबर सिस्टम के बारे में। नंबर सिस्टम के बाद हमें नॉलेज होनी चाहिए अपनी फ्रैक्शंस के बारे में, ठीक है। मिक्स्ड फ्रैक्शन हो गया, सिंपल फ्रैक्शन हो गया, प्रॉपर फ्रैक्शन हो गया। फ्रैक्शंस के बाद हमें नॉलेज होनी चाहिए एलिमेंट्री अलजेब्रा की। अलजेब्रा के बाद हमें नॉलेज होनी चाहिए किसकी, एलसीएम की, एलसीएम एंड एचसीएफ, ठीक है। और एलसीएम और एचसीएफ के बाद हमें क्या क्या आना चाहिए, हमें एवरेज निकालना आना चाहिए, एवरेज, और भी बहुत चीज़ें हैं इस चैप्टर के अंदर ही। सोच रहे होगे आप भी कितना बड़ा चैप्टर है। परसेंटेज आनी चाहिए, ठीक है, परसेंटेज के बारे, परसेंटेज वगैरह निकालना आना चाहिए। प्रॉफिट लॉस, प्रॉफिट लॉस के बारे में नॉलेज हो, रेशियो प्रोपोर्शन के बारे में नॉलेज हो, रेशियो और प्रोपोर्शन के बारे में नॉलेज हो, और, और चीज़ें भी हैं भाई, इतनी जल्दी ख़त्म नहीं हुआ ये। रेशियो प्रोपोर्शन हो गया, टाइम एंड वर्क हो गया, टाइम एंड वर्क हो गया, और स्पीड, स्पीड के बारे में हो गया, स्पीड वाले क्वेश्चंस हो गए, और, और सिंपल और कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया, S I and C I, ठीक है, S I and C I हो गया, और, और हो गया अपना permutation and combinations, permutations and combinations, और, और प्रोबेबिलिटी हो गया अपना, प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी भी हो गया अपना, बहुत चीज़ें आ गई इसमें, प्रोबेबिलिटी हो गया, सेट्स एंड फंक्शंस हो गए, सेट्स एंड फंक्शंस हो गए, और क्या हो गया, और क्लॉक एंड कैलेंडर वाले क्वेश्चंस हो गए। क्लॉक एंड कैलेंडर मतलब वही कि आज इतने बजे हैं, इतने, इन दोनों के बीच का एंगल कितना हो गया, वो क्वेश्चन इससे आएंगे। और लास्ट है area and perimeter, area perimeter हो गया। और लास्ट टॉपिक है जो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे वो है स्टैटिक्स, ठीक है। ये आता है इतना सब इस चैप्टर के अंदर में, बहुत बड़ा चैप्टर है और बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसी से मतलब पूरा जो वो वाले क्वेश्चन हैं रीजनिंग वगैरह के वो इसी से होंगे, ठीक है। फिर इसके बाद की बात करूं तो फिर इसके बाद जो मेरा चैप्टर आता है वो आता है जनरल मेंटल एबिलिटी। कौन सा? जनरल मेंटल एबिलिटी। वो लिखने में थोड़ी दिक्कत आ रही है यार, आवाज़ तो क्लियर आई रही होगी। अब इसमें देख लेते हैं इसमें क्या क्या पढ़ना है हमें। जनरल मेंटल एबिलिटी की बात करूँ, इसमें भी टॉपिक्स हैं मेरे। इसमें पढ़ेंगे एनालॉजी के बारे में, एनालॉजी, क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन करेंगे, कोडिंग डिकोडिंग करेंगे, कोडिंग डिकोडिंग करेंगे, सीरीज़ पढ़ेंगे, सीरीज़ वाले क्वेश्चन, और, और बात करूँ तो सीरीज़ वाले क्वेश्चन करेंगे। और बात करूँ तो अल्फ़ाबेट टेस्ट पढ़ेंगे, अल्फ़ाबेट टेस्ट वाला। फिर अल्फ़ाबेट टेस्ट के बाद पढ़ेंगे हम डायरेक्शन वाले क्वेश्चंस, ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो ये ओवरऑल कौन से डायरेक्शन में जाएगा फाइनल में, डायरेक्शन वाला पढ़ेंगे। डायरेक्शन के बाद हम पढ़ेंगे कौन से क्वेश्चन, डायरेक्शन के बाद हम पढ़ेंगे सेटिंग अरेंजमेंट वाले क्वेश्चन, कि ये सर्कुलर में बैठा है, ये रेक्टेंगुलर में बैठा है, ये वाले क्वेश्चंस करेंगे। इसके बाद हमारा आएगा ब्लड रिलेशंस का कंसेप्ट, ब्लड रिलेशन भी इसी में पढ़ेंगे, बी आर से लिख दे रहा हूँ। ब्लड रिलेशन के बाद अपने क्या पढ़ेंगे, ब्लड रिलेशन के बाद अपने पढ़ेंगे वेन डायग्राम के क्वेश्चंस, ठीक है। वेन डायग्राम के क्वेश्चंस के बाद हम पढ़ेंगे क्यूब्स के क्वेश्चंस, क्यूब और डाइस वाले, क्यूब एंड डाइस वाले, ठीक है। क्यूब एंड डाइस के बाद हम पढ़ेंगे पजल्स के क्वेश्चंस, पजल्स के क्वेश्चन करेंगे हम। पजल्स के क्वेश्चंस के बाद हम फिर करेंगे रैंकिंग टेस्ट वाले questions, ranking test, ranking test के बाद हम करेंगे साइंटिफिक रीजनिंग, ठीक है। साइंटिफिक रीजनिंग के बाद करेंगे हम non verbal and verbal reasoning, इसमें पढ़ना है हमें इतना कुछ, ठीक है, नॉन वर्बल। अब फिर इसके बाद हम पढ़ेंगे D I and sufficiency. D I का मतलब डेटा इंटरप्रिटेशन एंड सफिशिएंसी, जो कि हमारी तीसरी यूनिट का नाम होगा। क्या? डेटा इंटरप्रिटेशन, ठीक है, डेटा इंटरप्रिटेशन पढ़ेंगे। अब इसमें क्या क्या टॉपिक्स पढ़ेंगे ये देख लो। डेटा इंटरप्रिटेशन में पढ़ेंगे हम, पहले तो इसके बारे में इंट्रोडक्शन होगा नॉर्मल सा इंट्रो, फिर इसमें आएंगे हमारे ग्राफ्स के क्वेश्चंस, ग्राफ्स के बारे में पढ़ेंगे भाई, ग्राफ्स के बाद आएगा हमारा पाई चार्ट्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, पाई चार्ट, पाई चार्ट के बारे में बाद हम पढ़ेंगे बार चार्ट्स के बारे में, ठीक है, बार चार्ट्स और बार ग्राफ के बारे में। इसके बाद हम पढ़ेंगे लाइन ग्राफ के बारे में, ठीक है, लाइन ग्राफ के बाद हम पढ़ेंगे मिक्स्ड ग्राफ के बारे में, मिक्स्ड ग्राफ के बारे में, और मिक्स्ड ग्राफ के बाद हम पढ़ेंगे इसमें डाटा सफिशिएंसी, क्या, डाटा सफिशिएंसी। तो ये हो गई हमारी तीसरी यूनिट यहाँ पे ख़त्म। अब तीसरी यूनिट जब ख़त्म हो जाएगी, तीसरी यूनिट के बाद हम पढ़ेंगे किसके बारे में, इसके बाद हम पढ़ेंगे डिसीजन मेकिंग प्रॉब्लम्स पे, decision making and problem solving. एक डिसीजन दिया होगा, इसमें हर किसी को मार्क्स मिलते हैं, अब वो डिटरमाइन करता है कि किसका बेस्ट डिसीजन रहा वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। दस रास्ते होते हैं एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। अब वही बात है, कौन बेस्ट सजेशन दे रहा है कि ये इस रास्ते से बेस्ट रहेगी। इसमें हम वही पढ़ेंगे, इसमें और कुछ भी नहीं है कि एक डिसीजन होगा, एक प्रॉब्लम होगी, और उन दोनों का हमने सॉल्यूशन देना है, कौन सा बेस्ट सॉल्यूशन रहेगा, ठीक है, इसमें ये पढ़ेंगे हम। और फिर इसके बाद हम पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे इसके बाद हम, logical reasoning, logical reasoning, logical reasoning के बारे में पढ़ेंगे। लॉजिकल रीजनिंग में हम क्या पढ़ेंगे, लॉजिकल रीजनिंग में हम पढ़ेंगे स्टेटमेंट्स के क्वेश्चंस पढ़ेंगे हम, स्टेटमेंट्स एंड आर्ग्यूमेंट्स, ठीक है, स्टेटमेंट्स एंड आर्ग्यूमेंट्स। और पढ़ेंगे हम सिलोजिज्म, सिलोगिज्म, ये मेरे से प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत आती है इसके। और हम पढ़ेंगे इसमें कॉज एंड इफेक्ट के बारे में, cause and effect, cause and effect के बाद हम इसमें पढ़ेंगे असर्शन एंड रीजनिंग के बारे में, असर्शन एंड रीजनिंग के बारे में, ठीक है। फिर एक और चीज़ आती है स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन, वो भी इसी में पढ़ेंगे हम, क्या, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन, ठीक हो गया, ये सब पढ़ना है हमें इसमें। और फिर एक चीज़ और आती है, एक यूनिट और है, इसमें हम पढ़ेंगे इंटरपर्सनल स्किल्स, या सीधे सीधे बोलूँ तो कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में, ठीक है, किसके बारे में, कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में। कम्युनिकेशन स्किल्स में हमारा क्या क्या होगा, कम्युनिकेशन स्किल में हम वही पढ़ेंगे कि टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशंस क्या क्या होते हैं, कम्युनिकेशंस के types, stress management, leadership style और आंसर और इमोशनल इंटेलिजेंस, तो यही सब पढ़ना है हमें इसमें। और फिर लास्ट में बात करूं तो लास्ट में हम पढ़ेंगे इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रहेंशन के बारे में, इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रहेंशन के बारे में, इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रहेंशन के बारे में। तो गाइज यार इतना ही हमें पढ़ना है इसके बारे में। शॉर्ट करके दिखा देता हूँ सिलेबस क्या क्या है। ये रहा अपना पूरा सिलेबस इसके बारे में। तो ये सब अपनों ने पढ़ना है इसमें। कितनी यूनिट है अपनी, पाँच छः यूनिट है अपनी। तो धीरे धीरे इस पर पर्टिकुलर लेक्चर्स आता रहेगा और ध्यान से पढ़ते रहेंगे भाई। यही सब है इसमें, और इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं है। तो यार सबसे पहली बात पहले ही बता दे रहा हूँ कि जो CSAT का पेपर है क्वालिफाइंग होता है नेचर में, तैंतीस परसेंट मार्क्स ला के हम इसको क्वालिफाई कर जाते हैं। और हमारा टारगेट यही रहेगा कि तैंतीस परसेंट आ जाए पूरा अच्छे से और बच्चों को पूरा अच्छे से समझ आ जाए। तो कल से इसकी रेगुलर वीडियोज़ आएंगी। कल पहला लेक्चर आएगा हमारा नंबर सिस्टम्स के बारे में। पहले नंबर सिस्टम के बारे में बताएंगे, फिर अगली वीडियो में क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चंस वही करेंगे जो UPSC में प्रीवियस ईयर में आए हुए हों। पढ़ने के बाद पता लग जाएगा कि भाई कितने क्वेश्चंस हम खुद कर पा रहे हैं और कितने क्वेश्चंस नहीं हो रहे हैं। तो यहीं पर इस लेक्चर को करते हैं एंड, और मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में।